Computer Attack in Hindi में आपका स्वागत है मैं महम्मद फैजान अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो इसको सस्क्राइब कर लिजिए सस्क्राइब करने से आपको हमारे वीडियो मिलते रहेंगे जो मैं नए अपलोड करता हूँ और हमारे वीडियो को लाइक भी किजिए ताके हमें पता लगे कि आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं और आज के इस वीडियो में हम सेखने वाले हैं किस तरह से हम अपनी जो है बहुत सारी फाइल्स को एक साथ रिनेम कर सकते हैं और उनको हिसाथ से modify कर सकते हैं ठीक है देखिए क्या होता है करके दिखाते हैं ठीक है जैसे के मानिए हमारे पास यहां पर कुछ यह files हैं अब मैं चाहता हूं यह सबका एक ही नाम हो ठीक है तो हमें क्या करना है control A सबको select करना है लेकिन मैं चाहता हूं कि जो जादा पुरान है वो ऊपर की तरफ आए और जो कम पुरानी है वो नीचे की तरफ आए ठीक है तो हमें क्या करना है कि इसमें short का option होता है राइट में short भई ठीक है नेम करेंगे तो जो इसके नाम दिए हुए हैं उनके हिसाफ से हो जाएगा और डेट टाइप करेंगे तो डेट हो देखें सबसे नाया यह है उससे पहले यह था उससे पहले यह था और सबसे पुराना जो चीज इसके अंबर है बनी हुए वह यह है या तेरे सबसे पुराना डेट का फोटो यह इस तरह से है ठीक है तो डेट टाइप कर सकते हैं इसी तरह से हम ग्रूप बाई कर सकते हैं कि तreek के टाइब कहीर सकते हैं गिखेंद के लाव पाद है इसके इसाफ Yeah तीया है इसके राव हम साइब से कर सकते हैं सबसे ज्यादा साइज जिसका हो ऊगे उसके बाद बाकि सब पीछे ठीक है तो एक फाइल है इसके अंदर 36 कि situação कि यस से ज्यादा तो जो किसी साइज 5.50 MB का है तो इस तरह से यह according to size हो गया है तो अगर हमने कोई files डाल रखी हैं बहुत सारी हम चाहते हैं कि date के हिसाफ से हो कि मैंने कौन सी date में कौन सी file बनाए थी उसके हिसाफ से हो तो उसको date wise कर लेंगे इस से और सबको चक्रोब्र करेंगे और सबको एक साथ rename करेंगे तो रिम करेंगे और और जैसे हम बाहर क्लिक करेंगे तो वो सब हो जागा हमारे देखते섯 की मिनट में और स इंदर डेंदर देता है यह में पंपिटर में पेंदरलाने मैं लाता हूँ तो इसको आज की देट तो यह आज की डेट मानी जाएगे और कल को मैं फिर एक और फोटो लाता हूं वो कल की डेट दे देगा तो यह सब टेट वाइज जो है computer उसको रखता है डेट वाइज रखता है टाइम वाइज रखता है और क्या बोलते हैं आपको नेम वाइज रखता है साइज वाइज रखता है तो इस तरह से हम computer की सारी files को एक साथ rename कर सकते हैं देखे कितने आसानी से इसने सबको rename कर दिया है ठीक है तो इस तरह से हम कर सकते हैं कैसे राइट क्लिक करेंगे और short by करेंगे अब हमें चाहिए size wise ठीक है तो size wise में ये गड़बड हो रहा है कि पहले size का कौन सा है दूसरा कौन सा है तो सबको select करेंगे और इसको right click करके rename करेंगे और work नहीं करेंगे अपके मैं अपना नाम के एक्षर दे रहता हूं और बाहर क्लिक करेंगे तो यह आसानी से सब पर number डर गए है और इससे अब हमें ये भी पहचान हो जाएगी कि यह जो है यह सबसे बड़ा है यह से कम है यह से कम है ठीक है इससे पहले 44 और है जो इससे बड़े size की है इस तरह से हम प्रिस्टिंग पढ़ेंगे आज कि पसंद आया है तो कंप्यूटर टैकिन हिंदी को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए